आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ कुट्टुक और आलू की टिक्की और साथ ही हम उसके साथ आलू और कुट्टुक के आटे की टिक्की भी बनाएँगे। ये बहुत चटपटी और बहुत ही अच्छा बनता है। आप इसे व्रत में खा सकते हैं। तो चलिए देखते हैं इसकी रेसिपी। ये देखिए, मैंने मूंगफली लिया है, एक छोटी कटोरी मैंने मूंगफली लिया है। इसे हमें ड्राई रोस्ट करना है और गैस की फ्लेम को स्लो रखिए। इसका कलर चेंज होने तक इसको रोस्ट करना है। जब इसका छिलका जो है अपने आप थोड़ा थोड़ा सा उतरने लग जाएगा, ये देखिए चटकने की आवाज़ आने लग जाएगी। अब ये रोस्ट हो गया, इसे निकाल लेते हैं अलग बर्तन में। अब मैंने चार आलू बॉइल्ड लिया है, इसे इस तरह से मैश कर लीजिए। ये देखिए, इसे बहुत ज़्यादा मैश नहीं करना है, बस हमें मोटे मोटे टुकड़ों में ही इसे इस तरह से मिला लेना है। ये देखिए, अब इसमें मैं डाल रही हूँ एक कटोरी कुट्टू का आटा। साथ ही मैं ऐड कर रही हूँ इसमें Sendha namak. अगर आप नमक नहीं खाते हैं व्रत में तो आप स्किप कर दीजिए इसे। फिर डाल रही हूँ मैं कुटी हुई Hari mirch. आप Hari mirch को काट कर भी डाल सकते हैं। साथ ही मैं डाल रही हूँ एक टेबल स्पून बारीक कुटी हुई अदरक और जो हमने मूंगफली को रोस्ट करके रखा था उसे मैंने कूट लिया है इस तरह से। ये देखिए दरदरा। अब इसे मिला लेते हैं इस तरह से। मूंगफली डालने से क्या होगा, इसमें एक क्रंचीनेस आएगा, तो इसलिए हम इसमें डाल रहे हैं मूंगफली। ये देखिए इस तरह से इसे मिला लेना है। इसे मिला लिया है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ भुना हुआ जीरे का पाउडर, एक टीस्पून डाल रही हूँ मैं इसमें। आप इसमें से अगर कुछ नहीं खाते हैं तो आप उसे स्किप कर दीजिए। इसके बाद मैं ले रही हूँ Fresh dhaniya एक मुट्ठी, साथ ही ले रही हूँ आधा इंच का अदरक का टुकड़ा, एक टीस्पून ले रही हूँ जीरा और एक टीस्पून जी भुना हुआ जीरा ले रही हूँ मैं। इसके बाद डाल रही हूँ Sendha namak. अब डाल रही हूँ मूँगफली जो हमने रोस्ट करके रखा था, मैंने थोड़ा सा रख लिया था। इसके बाद डालते हैं इसमें दो Hari mirch और एक टमाटर और उसे हमें एक पेस्ट बना लेना है। ये देखिए हाथों को मैंने ग्रीस कर लिया है, थोड़ा सा घी लगा लिया है मैंने हाथों में। आप जो भी खाते हैं व्रत में घी या फिर जो भी आप ऑयल खाते हैं आप वो लग ले सकते हैं। ये देखिए इस तरह से हमें छोटी छोटी सी टिक्कियाँ बनानी है। ये देखिए इस तरह से हमें छोटी छोटी सी टिक्कियाँ बना ली है। मैंने सभी टिक्कियाँ बनाकर इस तरह से रख लिया है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ दो से चार टेबल स्पून में डाल रही हूँ घी। आप जो भी व्रत में खाते हैं आप वो डाल सकते हैं, रिफाइंड ऑयल या जो भी आप खाते हैं। इसके बाद ये देखिए टिक्कियों को इस तरह से डाल देना है। कढ़ाई याद रखिए बहुत अच्छे से गर्म करना है और इसे हम शैलो फ्राई करेंगे, डीप फ्राई नहीं करेंगे, ठीक है। ये बहुत क्रिस्पी बनेगा, आप देखिए एक बार इस तरह से बनाकर सभी टिक्कियों को इस तरह से डाल देंगे और गैस की फ्लेम को जो है स्लो रखेंगे ताकि ये अंदर तक अच्छी तरह से पक जाए।
कुछ देर के लिए इसे इसी तरह पकने देंगे स्लो फ्लेम पर। अब इसे पलट लेते हैं। ये देखिए इसका कलर जो है चेंज होने लग गया है और टिक्किया भी जो है काफ़ी क्रिस्पी लग रहा है। तो इसे पलट लिया है मैंने। अब पलट कर भी इसे चार से पाँच मिनट के लिए पका लेते हैं। चार से पाँच मिनट हो गया, अब इसे चेक कर लीजिए। ये देखिए टिक्किया जो है पक गया हमारा। तो अब इसे निकाल लेते हैं। ये देखिए मैंने धनिया का चटनी बना लिया है, ग्रीन वाली चटनी जो हरी वाली। अब इसे इस तरह से आप प्लेटिंग कर लीजिए गर्मा गर्म इसी तरह से सर्व कीजिए। ये देखिए इसे हरी चटनी के साथ इंजॉय कीजिए, ये बहुत टेस्टी लगता है और बहुत क्रिस्पी लगता है। आप इसे दही के साथ भी खा सकते हैं या फिर हम इसको चाट बना सकते हैं। ये देखिए इस तरह से आपको टिक्कियाँ रख लेनी है, एक प्लेट में रख लीजिए सभी टिक्कियों को। अब इस पर डाल रही हूँ मैं फेटी हुई मीठी दही। दही को मैंने चीनी डालकर अच्छी तरह से फेंट लिया है। अब इस पर डाल दीजिए इस तरह से। और यकीन मानिए बहुत टेस्टी बनता है। आप इसे एक बार बनाएंगे तो आप इसे बार बार बनाना पसंद करेंगे। तो आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। अब डाल रही हूँ इस पर मैं हरी वाली चटनी जो हमने अभी बनाई थी। इस हरी चटनी को आप कई दिनों के लिए, दो तीन दिन के लिए स्टोर करके रख सकते हैं फ्रिज में, किसी एयर टाइट कंटेनर में। इसके बाद मैं डाल रही हूँ इस पर भुना हुआ जीरा, साथ ही मैं डाल रही हूँ इस पर Sendha namak, व्रत में जो खाते हैं, अगर जो नहीं खाते हैं वो स्किप कर सकते हैं। ये देखिए अब मैं डाल रही हूँ इस पर कुटी हुई लाल मिर्च और इसे इंजॉय कीजिए।